Hello student, welcome to all. इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं UPPSC AE का जो Mechanical Paper-2 था, जो 29 मई 2022 में कंडक्ट हुआ था। तो Paper-2 के सॉल्यूशंस को हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। Paper-1 का सॉल्यूशन ऑलरेडी हम लोगों ने डिस्कस कर लिया है। अगर आप लोग ने अभी तक उसको मैच नहीं किया है तो नीचे लिंक में इसका डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है, आप लोग वहाँ से जाके इसको देख सकते हैं। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं question number 26 से। तो question number 26 का सही आंसर है सी पार्ट। 27 की बात की जाए, 27 का सही आंसर है डी पार्ट। बेसिकली ये फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन है, शायद ही किसी ने गलत किया होगा। 28 का सही आंसर है बी पार्ट। बात करते हैं question number 29 की, तो 29 का सही आंसर है ए पार्ट। ठीक है, आइडियल गैस इक्वेशन जो होता है वो लो प्रेशर और हाई टेम्परेचर के लिए वैलिड रहता है। ठीक है, बात करते हैं question number 30 की। 30 देखिए पार्सन रिएक्शन टर्बाइन का क्वेश्चन है। अगर आप लोग यहाँ पे कॉमन सेंस से भी आंसर मारते तो भी आप ए ही टिक करते हैं। ठीक है, ये वैसे बहुत ही कॉमन है, शायद ही किसी ने गलत किया होगा। 30 का ए। 31 की बात की जाए, 31 का सही आंसर है डी पार्ट। ये क्वेश्चन बहुत बार इंजीनियरिंग सर्विसेज में रिपीट हुआ है। ठीक है, बात करते हैं question number 32 की। 32 का सही आंसर है डी पार्ट। 33 की बात की जाए, 33 गेट में आया हुआ क्वेश्चन है, इसका सही आंसर है बी पार्ट। सिमिलरली अब बात करेंगे question number 34 की, तो देखिए 34 जो क्वेश्चन है ये बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है कि मैक्सिमम ट्रांसमिशन ऑफ पावर अगर किसी पाइप के थ्रू हो रहा है तो उसमें क्या कंडीशन निकलती है फ्रिक्शन हेड और टोटल हेड के लिए, तो वो होता है हमारा
होता है हमारा H F equal to H by three.
ठीक है, तो इसलिए 34 का ए आंसर सही है। 35 की बात की जाए, ये अगेन गेट में कई बार इस टाइप का क्वेश्चन आया हुआ है, इसका सही आंसर होगा डी पार्ट। 36 की बात की जाए, 36 का सही आंसर होगा ए पार्ट। ठीक है, चलते हैं question number 37 पे। 37 का देखिए सही आंसर होगा ए पार्ट। ठीक है, बात करते हैं question number 38 की, ये भी फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन है, सॉल्व करोगे इसका बी पार्ट निकल के आंसर आ जाएगा। देखिए फ्रेंड, जिन क्वेश्चन में आपको डाउट है या जो पर्टिकुलर न्यूमेरिकल के सोल्यूशन आप नहीं कर पा रहे हो तो आप लोग उस पर्टिकुलर क्वेश्चन को नीचे कमेंट करके बता सकते हो, या फिर मेरे को मेल कर सकते हो Tricky Mechanical at the rate Gmail dot com, जहाँ पे आप लोग सारे क्वेश्चन जिस, जिसका भी आप लोग सोल्यूशन नहीं निकाल पा रहे हो वो क्वेश्चन आप मेरे को मेल कर दो। आने वाले कुछ दिनों में हो सकता हो 4 से 6 दिन लग जाए या एक हफ्ता लग सकता है, बट उन पर्टिकुलर क्वेश्चंस के जो सोल्यूशन है वो टेलीग्राम ग्रुप में प्रोवाइड करा दिए जाएंगे। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, question number 39। ये अगेन यूपी, अ, पॉलिटेक्निक लेक्चरर में आ चुका है लास्ट टाइम। 39 का सही आंसर है B part, formula based question है। 40 की बात करते हैं, 40 का सही आंसर होगा सी पार्ट। 41 की बात की जाए, अगेन बहुत ईजी प्रॉब्लम है, 41 का सही आंसर होगा B part. Question number 42 की बात की जाए, 42 का सही आंसर होगा ए पार्ट।
देखिए ये क्वेश्चन भी गेट 2016 में आया हुआ क्वेश्चन है, ठीक है। चलते question number 43 पे। 43 का सही आंसर हो जाएगा A part. Question number 44 की बात की जाए, 44 का सही आंसर हो जाएगा B part. Simple formula based question है। 45 की बात की जाए, 45 का सही आंसर है C part. Question number 46 की बात की जाए, 46 का सही आंसर है ए पार्ट। देखिए ये कुछ पर्टिकुलर क्वेश्चन है 46 की तरह जो आपको याद होने ज़रूरी है। ये आपको आर के जैन या फिर आपको इंजीनियरिंग सर्विसेज के प्रीवियस ईयर में देखने को मिलेंगे, ठीक है। बट ऐसे क्वेश्चन आप एग्जाम में स्किप कर सकते हो अगर आप कॉन्फिडेंट नहीं हो। चलते हैं next question, question number 47 पे। तो देखिए 47 का सही आंसर होगा डी पार्ट। 48 की बात की जाए, 48 एक ऐसा क्वेश्चन था जहां पे प्रॉब्लम आ सकती है, एग्जाम हॉल में इसको विद इन टाइम करने में थोड़ी दिक्कत होगी। 48 का सही आंसर होगा डी पार्ट, ठीक है। 48 आपका सिविल सर्विसेज में आया हुआ क्वेश्चन है, जब ऑब्जेक्टिव हुआ करते थे सिविल सर्विसेज में, उसमें ये आया हुआ क्वेश्चन है, ठीक है। सिमिलरली बात की जाए question number 49 की, 49 एक ऐसा क्वेश्चन है जो बहुत बार एग्जाम में आ चुका है और बहुत सिंपल सा प्रॉब्लम है, इसको आप सॉल्व करोगे इसका सही आंसर आ जाएगा ए पार्ट। बात करते हैं question number 50 की। 50 देखिए फास्ट ब्रीडर रिएक्टर में मॉडरेटर का कोई यूज नहीं होता है, ठीक है। तो 50 का सही आंसर होगा डी पार्ट। देखिए ये जो आपके न्यूक्लियर पावर प्लांट और जो आपके थोड़े से टेडियस टॉपिक हैं, जैसे मैंने आपको जेट प्रोपल्सन इस टाइप की चीज़ें कवर करा रखी हैं चैनल पे, और भी कुछ ऐसे टॉपिक्स हैं जो कि UPPSC AE या फिर इंजीनियरिंग सर्विसेज के लिए इंपॉर्टेंट हैं, वो अब आने वाले दिनों में जब हम लोग लेक्चर देखेंगे वहाँ पे ये सारी चीज़ें कवर करेंगे। बहुत दिन से लेक्चर सीरीज नहीं आई हुई है सब्जेक्ट से स्पेसिफिक, बट आने वाले टाइम में ये सारी चीज़ें आपको प्रोवाइड करी जाएंगी। बहुत सिंपल है, आपको एक बार वीडियो देखना रहेगा, उसके बाद आपके लिए ये सारे क्वेश्चन एकदम केक वॉक रहेंगे, ठीक है। चलते हैं next question, question number 51 पे। 51 का सही आंसर होगा सी पार्ट, बहुत बार आया हुआ क्वेश्चन है। 52 की बात की जाए, 52 का सही आंसर होगा सी पार्ट। 53 की बात की जाए, 53 का सही आंसर होगा सी पार्ट। देखिए ऑटो साइकिल में आपको आ, जब आपका कंप्रेशन रेशियो जो होता है वो 6 से लेकर के 12 तक हर एक पे जो एफिशिएंसी रहती है वो आपको अपने माइंड में रखनी होगी, ठीक है। क्योंकि ये पर्टिकुलर टाइप के क्वेश्चन जो हैं वो इंजीनियरिंग सर्विसेज में भी आते हैं, अदर एग्जाम में भी आते हैं। अगर आपके पास कैलकुलेटर नहीं है तो उस केस में अगर आपको ये वैल्यूज़ याद नहीं है तो आप ये क्वेश्चन स्किप करके आओगे, और जनरली जिसकी प्रिपरेशन अच्छी है वो स्किप नहीं करते हैं इस क्वेश्चन को, ठीक है। तो 53 का होगा सी। 54 की बात की जाए, 54 का होगा बी। 55 की बात की जाए, 55 का होगा ए। चलते question number 56 पे। तो देखिए 56 का सही आंसर होगा ए पार्ट। 57 की बात की जाए, 57 का सही आंसर होगा डी पार्ट। ये क्वेश्चन कई बार आया हुआ है, इवन ये क्वेश्चन लास्ट टाइम यूपी एई में भी आ चुका है, ठीक है। चलते हैं question number 58 पे। अगेन फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन था। हाँ, जिन्होंने अगर कंप्रेसिबल फ्लो नहीं पढ़ा है शायद उनको दिक्कत हुई हो इस क्वेश्चन में, अदरवाइज ये क्वेश्चन बहुत ईजी है। 58 का होगा डी। 59 की बात की जाए, 59 इंजीनियरिंग सर्विसेज में कई बार आया हुआ क्वेश्चन है। 59 का सही आंसर होगा डी पार्ट।
सिक्सटी की बात की जाए, सिक्सटी का सही आंसर होगा सी पार्ट। चलते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन पे। तो सिक्सटी वन शायद ही किसी ने गलत किया हो, सिक्सटी वन का होगा डी। सिक्सटी टू की बात की जाए, फॉर्मूला बेस्ड अगेन क्वेश्चन था, सिक्सटी टू का होगा डी पार्ट। सिक्सटी थ्री की बात की जाए, सिक्सटी थ्री का सही आंसर होगा डी पार्ट। सिक्सटी फोर की बात की जाए, सिक्सटी फोर का सही आंसर होगा ए पार्ट। सिक्सटी फाइव अगेन कई बार आया वो क्वेश्चन है, सिक्सटी फाइव का सही आंसर होगा डी पार्ट। सिक्सटी सिक्स की बात की जाए तो अमोनिया का जो लेटेंट हीट होता है वो हाईएस्ट होता है, यही इसका एक मोस्ट एडवांटेजियस पॉइंट है, ठीक है। तो सिक्सटी सिक्स का होगा ए। सिक्सटी सेवन की बात की जाए तो सिक्सटी सेवन का सही आंसर होगा डी पार्ट। सिक्सटी एट की बात की जाए, सिक्सटी एट का सही आंसर होगा सी पार्ट। सिक्सटी नाइन की बात की जाए तो सिक्सटी नाइन का सही आंसर होगा डी पार्ट। तो देखिए, जिन्होंने भी रिन्यूएबल एनर्जी में Tricky Mechanical के वीडियोस देखे होंगे, शायद ही है कि उनका ये क्वेश्चन सही ना हुआ हो। Half rho A V cube जो फॉर्मूला होता है उसके अकॉर्डिंग ये पावर आउटपुट होता है, तो क्यूब ऑफ वेलोसिटी के प्रोपोर्शनल होता है। तो यहाँ से आप देख सकते हो, अगर क्यूब करोगे टू का तो वो आ जाएगी एट, ठीक है। तो इसलिए इसका सही आंसर हो जाएगा सिक्सटी नाइन का डी। चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेवेंटी पे। सेवेंटी अगेन बहुत ईजी प्रॉब्लम था, सेवेंटी का सही आंसर होगा सी पार्ट। सेवेंटी वन की बात की जाए, सेवेंटी वन एक ऐसा क्वेश्चन है जो कि प्रॉपरली डिजाइन नहीं है, ठीक है।
और अगर आप देखोगे कि जो रेट ऑफ शियर डिफॉर्मेशन का फॉर्मूला होता है तो कई बुक में जो फॉर्मूला होता है उसमें half into del V over del x plus del U over del y इस टाइप से रहता है, और कई बुक में हाफ जो टर्म है उसका यूज नहीं होता है। तो देखिए डिपेंड करेगा कि आयोग ने ये क्वेश्चन उठाया कहाँ से है, और ये अगेन मैं कह रहा हूँ कि क्वेश्चन प्रॉपरली डिजाइन नहीं है, ठीक है। तो बी या डी में एक आंसर सही होगा। यूपीएई में भी जो लास्ट टाइम हुआ था उसमें ये क्वेश्चन फॉर्मूले के फॉर्म में पूछा गया था, ठीक है। तो वहाँ पे भी डाउट था हाफ लेना है या नहीं लेना है। मेरे अकॉर्डिंग इसका सही आंसर होगा डी पार्ट, लेकिन बी भी सही हो सकता है, ठीक है। डिपेंड करता है कि आयोग ने ये क्वेश्चन उठाया कहाँ से, पिक कहाँ से किया है। चलते क्वेश्चन नंबर सेवेंटी टू पे। तो देखिए सेवेंटी टू का सही आंसर होगा ए पार्ट, ठीक है। स्टीम जेट रेफ्रिजरेशन में वाटर एज एन रेफ्रिजरेंट हम लोग यूज करते हैं, ठीक है। तो सेवेंटी टू का हो गया ए पार्ट। चलते क्वेश्चन नंबर सेवेंटी थ्री पे। तो सेवेंटी थ्री का सही आंसर होना चाहिए सी पार्ट, ठीक है। हाईएस्ट एफिशिएंसी जो हमें मिलती है वो रिजनरेटिव साइकिल में मिलती है। चलते क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फोर पे। तो सेवेंटी फोर का सही आंसर होगा बी पार्ट। सेवेंटी फाइव की बात की जाए तो सेवेंटी फाइव का सही आंसर होगा डी पार्ट। देखिए ये सेवेंटी फाइव क्वेश्चन एक ऐसा क्वेश्चन था, इसमें अगर आपने क्वेश्चन को ठीक से नहीं पढ़ा तो आपका गलत हो सकता है क्वेश्चन। यहाँ पे साफ-साफ लिखा हुआ था कि जेट जो है वो स्ट्राइक कर रही है स्टेशनरी प्लेट से, ठीक है। और पावर क्या होता है, पावर होता है हमारा फोर्स इनटू प्लेट की वेलोसिटी। तो यहाँ पे आपकी प्लेट मूव ही नहीं कर रही है तो प्लेट वेलोसिटी हो गई जीरो, जिसके कारण इसका सही आंसर निकल के आ जाएगा डी पार्ट, ठीक है। जीरो इसका आंसर होगा। चलते क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सिक्स पे। सेवेंटी सिक्स का सही आंसर होगा सी पार्ट। सेवेंटी सेवन की बात की जाए तो सेवेंटी सेवन का सही आंसर होगा सी पार्ट, ठीक है। सेवेंटी एट की बात की जाए, सेवेंटी एट का सही आंसर होगा सी पार्ट।
सिमिलरली बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 79 की, तो normal boiling point of ammonia, इसका सही आंसर होगा डी पार्ट, 79 का डी। ये क्वेश्चन जेपीएससी में भी असिस्टेंट इंजीनियर में जो ऑब्जेक्टिव पेपर हुआ था वहाँ पे भी अपीयर हुआ था। चलते क्वेश्चन नंबर 80 पे, 80 का सही आंसर होगा डी पार्ट। 81 की बात की जाए, 81 का सही आंसर होगा बी पार्ट। देखिए हो सकता है जिन्होंने कंप्रेसिबल फ्लो नहीं पढ़ा है उनके लिए ये पर्टिकुलर टॉपिक थोड़े से टफ होंगे, और हो सकता है कि ये पर्टिकुलर टाइप के क्वेश्चन आप लोग अटेम्प्ट ना कर पाए हों, बट ऐसे क्वेश्चन सिर्फ 2 से 3 ही थे पेपर में, ठीक है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 82 पे। 82 अगेन एक मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन था, 82 का सही आंसर होगा ए पार्ट। सिमिलरली बात करते हैं 83 की, 83 का सही आंसर होगा डी पार्ट। बहुत सिंपल सा प्रॉब्लम था, शायद ही किसी ने गलत किया हो। 84 की बात करते हैं, 84 का सही आंसर होगा बी पार्ट। 85 की बात की जाए तो 85 का सही आंसर होगा ए पार्ट। अगेन ये इंजीनियरिंग सर्विसेज में आया हुआ क्वेश्चन है। 86 की बात करते हैं, 86 का सही आंसर होगा बी पार्ट, गेट में आया हुआ क्वेश्चन है। 87 की बात करते हैं, 87 सिंपल फार्मूला बेस्ड क्वेश्चन है, 87 का सही आंसर होगा ए पार्ट। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 88 पे, 88 का सही आंसर होगा सी पार्ट। 89 की बात की जाए, 89 का सही आंसर होगा बी पार्ट, ठीक है। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 90 की, 90 का सही आंसर होगा ए पार्ट। 91 की बात की जाए तो ये बहुत ही सिंपल प्रॉब्लम है, 91 का सही आंसर होगा ए पार्ट। 92 की बात की जाए तो 92 में देखिए दो स्टेटमेंट दिए हुए हैं, तो इसमें जो सेकंड स्टेटमेंट है the absorption system runs on relatively low temperature heat, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है, तो ये जो आपका रीज़न है वो गलत है, इसलिए इस क्वेश्चन का सही आंसर होना चाहिए डी पार्ट, ठीक है। चलते क्वेश्चन नंबर 93 पे, तो 93 आपका एक इजी प्रॉब्लम था, शायद ही किसी ने गलत किया होगा। 93 का होगा सी। 94 की बात करते हैं, 94 का होगा डी। 95 की बात की जाए तो 95 का सही आंसर होगा सी पार्ट, ठीक है। चलते क्वेश्चन नंबर 96 पे, तो 96 का सही आंसर होगा बी पार्ट। 97 की बात की जाए, 97 का सही आंसर होगा ए पार्ट। 98 इसका सही आंसर होगा बी पार्ट। 99 की बात की जाए तो 99 का सही आंसर होगा बी पार्ट, ठीक है। देखिए एक रिडबर्ग एंड नॉरबैक इक्वेशन होती है जिसके अकॉर्डिंग जो आपका इफेक्टिव टेम्परेचर है वो डिक्रीज होगा, और वैसे भी आपको एक जो फंडामेंटल है वो इस टाइप का रखना है कि अगर कंफर्ट बढ़ रहा है उस केस में क्या होगा, जो इफेक्टिव टेम्परेचर होगा वो घटेगा, ठीक है। तो 99 का मेरे हिसाब से सही आंसर होना चाहिए बी पार्ट। चलते हैं 100 नंबर क्वेश्चन पे। तो देखिए 100 नंबर जो क्वेश्चन था वो डायमेंशनलेस नंबर जो हमारा फ्राउड नंबर होता है उस पर बेस्ड था, V upon under root L G, वो फार्मूला आपको यहाँ लगाना था, आसानी से इसका आंसर निकल के आ जाता बी पार्ट, ठीक है। 100 का बी, चलते हैं 101 पे, 101 का सही आंसर होगा बी पार्ट। 102 की बात की जाए, 102 का सही आंसर होगा ए पार्ट। 103 की बात की जाए, 103 का सही आंसर होगा सी पार्ट। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 104 पे।
ये देखिए अगेन एक सिंपल फार्मूला बेस्ड क्वेश्चन है जिसका सही आंसर होगा ए पार्ट। 105 की बात की जाए इसका आंसर होगा डी पार्ट। 106 इसका सही आंसर होगा सी पार्ट। ये भी क्वेश्चन गेट में आया वो क्वेश्चन है। तो बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 107 की। तो ये एक ऐसा क्वेश्चन था जहाँ पे अगर आपको याद है देन ओनली आप इसको सॉल्व कर सकते थे, नहीं तो ए और सी में कंफ्यूजन होता, ठीक है। इनमें भी ए और सी में जो बेस्ट ऑप्शन है वो है ऑप्शन सी, ठीक है। तो 107 का सही आंसर होगा सी पार्ट। 108 की बात की जाए तो इसका सही आंसर होगा बी पार्ट। सिमिलरली बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 109 की, तो 109 का सही आंसर है सी पार्ट। 110 का सही आंसर होगा सी पार्ट। चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्रिपल वन पे। तो देखिए ये भी एक सिंपल क्वेश्चन था, इसका सही आंसर होगा सी पार्ट। 112 क्वेश्चन पे चलते हैं, 112 का सही आंसर होगा ए, 113 का सही आंसर होगा ए पार्ट। सिमिलरली 114 जो क्वेश्चन था इसका सही आंसर होगा डी पार्ट, ठीक है। 115 की बात की जाए तो 115 का सही आंसर होना चाहिए ए पार्ट, मेरे अकॉर्डिंग इसका सही आंसर होगा ए पार्ट। सिमिलरली बात की जाए 116 की, तो ये भी एक फार्मूला बेस्ड क्वेश्चन था, इसका सही आंसर होगा ए पार्ट। 117 की बात की जाए तो ये क्वेश्चन गेट में आ चुका है, ठीक है, तो इसका सही आंसर होगा D part. Siphon based question है, सिंपल आपको बर्नौली इक्वेशन अप्लाई करनी थी, आराम से निकल के आ जाता है इसका आंसर। 117 का डी। 118 की बात की जाए तो ये भी आपका गेट में आया हुआ क्वेश्चन है, इसका सही आंसर होगा बी पार्ट। सिमिलरली बात की जाए क्वेश्चन नंबर 119 की, तो 119 एक थोड़ा सा प्रैक्टिकल बेस्ड क्वेश्चन है, इसका सही आंसर होगा डी पार्ट, ठीक है। इसका जब आप ग्राफ देखोगे ना तो वो स्टार्टिंग में तो इंक्रीज करता है, लेकिन एक पर्टिकुलर स्पीड के बाद वो डिक्रीज करना चालू कर देता है, ठीक है। तो इसलिए 119 का सही आंसर होगा डी पार्ट। 120 की बात की जाए, ये गेट में आया हुआ क्वेश्चन है, इसका सही आंसर होगा ए पार्ट। 121 की बात की जाए, इसका सही आंसर होगा ए पार्ट। 122 की बात की जाए, इसका सही आंसर होगा डी पार्ट। 123 की बात की जाए, इसका सही आंसर होगा सी पार्ट, ठीक है। 124 की बात की जाए, 124 का सही आंसर होगा B part. Similarly last question है जो हमारा 125, इसका सही आंसर होगा डी पार्ट। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमारे सारे क्वेश्चन खत्म हो गए। अब बात करते हैं पेपर के लेवल की। तो देखिए दो पेपर एज ए रेफरेंस अगर लिए जाएं, जो हमारा लास्ट टाइम लेक्चरर का पेपर हुआ था और उससे पहले जो हमारा यूपीएई का एग्ज़ाम हुआ था, तो दोनों के कंपैरिजन में ये पेपर का जो लेवल था वो लेक्चरर के पेपर के बराबर था, ठीक है। अगर आप यूपीएई की बात करोगे तो वो पेपर थोड़ा डिफिकल्ट भी था, उसमें कैलकुलेटर भी अलाउ किया गया था, लेकिन ये पेपर का लेवल ऑलमोस्ट सिमिलर था जो हमारा लेक्चरर का पेपर हुआ था। और मुझे उम्मीद है कि आप लोगों ने काफ़ी अच्छा किया होगा इस पेपर में। तो आप लोग अपना स्कोर कितना आपके मार्क्स आ रहे हैं आप लोग नीचे कमेंट करके बताइएगा। तो friends thank you for watching this video, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.